नमस्कार ब्यूटिफुल हमेशा हिंदी चैनल में मैं कीरिन आपका स्वागट करती हूँ आज मैं आपको नमक से आप अपने दाग धबो को चहरे के कैसे हटा सकते हैं वो बताऊंगी तो हो सकता है कि आपने ये पहली बार सुना हो कि नमक की मदद से भी आप अपने चहरे की दाग धब्बे हटा सकते हैं पर किस तरह से हटा सकते हैं और नमक में कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज है आज मैं आपको बताती हूँ नमक में antibacterial properties होती है साथी साथ इसके अंदर cleansing properties होती है जिन दोनों की मदद से ये pimples को मार हटाता है और डाग धबों को निकाल बाहर करता है साथी साथ नमक की अंदर बहुत सारे minerals होते हैं जो कि हमारी skin के लिए बहुत ही अच्छी होते है ये हमारे skin का mineral level है उसे भी manage करता है हमारे skin को बहुत अच्छे से hydrate करता है तो नमक हमारे skin के लिए बहुत ही उपयोगी है पर इसे इस्तुमाल कैसे करना है? आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी पर दोस्तों अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं चहरे पर बहुत ज़्यादा पिंपल्स है तो आप इस प्रयोग का उपयोग कर सकते हैं जिसके लिए आपको चाहिए शहद शहद में बहुत ज़्यादा अंटिबाक्टरियल प्रॉपर्टीज होती है और ये सारे किटानूस को मार भगाता है जिसकी वज़े से आपको पिंपल्स नहीं आते हैं साथे साथ आपको चाहिए नमक तो एक चम्मच शहद में आपको आधा से पॉन चम्मच शहद को मिक्स करना है और इससे अच्छे से मिक्स करके अपने चहरे पर लगबग 10-15 मिंटों के लिए लगा कर रखना है उसके बाद अपने चहरे को ठंडे पानी से धोलेना है हफते में दो से तीन बार आप इसे उप्योग कर सकते है इसे करने से जितने भी आपके चहरे पर पिंपल्स है वो चले जाएंगे ये बहुत ही इफेक्टिव तरीका है पिंपल्स को भगाने के लिए आप एक बार सरुर करके देखे इसके बाद मैं आपको दूसरा तरीका बताऊ जिसके लिए आपको चाहिए दही और नीम्बू और नमक दही में लाक्तिक असीड होता है और नीम्बू में विटानी सी होता है इन दोलों की मदद से जितने भी दाग दब्बे है वो चले जाते है इसलिए आपको दो चमच दही में थोड़ी सी बूंदे नीम्बू की मिल और लगबग आधा चमच नमक मिलाना है इसे अच्छे से मिलाकर अपने चेहरे पर लगबग 15-20 मिंटों के लिए लगा लेना है और उसके बाद अपनी चेहरे को धोलेना है चाहे तो इस उपाई को आप रोजाना कर सकते हैं या फिर हफ्ते में दो से तीन बार भी कर सकते हैं इसके मदद से आपके चेहरे के जितने भी दाग धबबे हैं वो चले जाएंगे और आपका जो चेहरा है वो दाग धबबों से मुक्त हो जाएगा इसके बाद मैं आपको और एक अच्छा तरीका बताती हूँ अपनी स्कीन की घहराई से सफाई करने के लिए जब आपके स्कीन की घहराई से सफाई होती है तो आपकी स्कीन बहुती ग्लोविंग बन जाती है पिंपल से मुक्त हो जाती है इसके लिए स्कीन की सफाई करना बहुत ही जरूरी है वो कैसे करना है मैं बताती हूँ इसके लिए आपको नमख और पानी का अच्छा सा एक गाढ़ा सा पेस्ट बना लेना है इस पेस्ट को अपने चेहरे पर स्क्राप करना है लगबग 2-3 मिन्टों के लिए ऐसा करने से जितने भी डेट सेल्स है या फिर ब ब्लाक हेड है वो भी निकल जाएंगे तो दोस्तों ये थे नमक के कुछ घरेलू उपाय जिनकी मदद से आप अपने पिंपल्स को बाई बाई कर सकते हैं मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद